आज की ये होममेड रेमेडी है आँखों के लिए। बहुत सारे कमेंट आए थे मेरे पास कि आँखों के लिए कुछ बताइए, तो आँखों के लिए ही आँखों की रोशनी तेज़ करने के लिए मैं होममेड रेमेडी दे रही हूँ। और इसके साथ आपको दो तीन उपाय हैं वो करने हैं। तो कुछ तो खाने की चीज़ें हैं वो आपको लेनी है, और कुछ एक ऐसा मैं आपको वो बताऊंगी आई वॉश कि जिससे कि आप अगर डेली अपनी आँखों को वॉश करते हैं तो आपकी बहुत जल्दी जो आई साइड है वो इम्प्रूव हो जाएगी। और एक बात का ध्यान रखिए, देखिए आप सोचें कि एकदम से फ़र्क पड़ जाएगा तो किसी भी रेमेडी को आप अपना लीजिए, एकदम से फ़र्क नहीं पड़ता है। जैसे जैसे धीरे धीरे eyesight वीक होती है उसी तरह से धीरे धीरे वापस भी आती है। इस उपाय को करने से आपको फ़र्क कैसे पता चलेगा कि धीरे धीरे आपकी आंखों में दर्द होना बंद हो जाएगा। जैसे आंखें लाल हो जाती थी ज़्यादा काम करने से, कंप्यूटर में काम करने से, तो वो आपकी आंखों में दर्द नहीं होगा। और सर में दर्द होता है तो सर का दर्द बंद हो जाएगा। इस तरह से धीरे धीरे आप पता कर सकते हैं। अब चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। देखिए यहाँ पर मैंने 100 ग्राम सौंफ ली है और बिल्कुल नाप जो मैं बता रही हूँ यही लेना, इसीलिए मैं आपके सामने तोल रही हूँ। और 100 ग्राम ही हमने लेने हैं बादाम। दो चीज़ें बराबर रहेंगी, सौंफ और बादाम। सौंफ मोटी या बारीक कोई भी ले सकते हैं, दोनों सौंफ चलेंगी, और बादाम अपनी मर्जी से कोई भी ले सकते हैं। तो 100-100 ग्राम हमने दोनों चीज़ ले ले ली हैं, आपके सामने तोला है। इसी तरह से आप वज़न में तोल के लेना। और ये है दखनी मिर्च, सफ़ेद मिर्च, ध्यान से देखिएगा, दिखा रही हूँ। तो ये सफ़ेद मिर्च है, इसको दखनी मिर्च भी कहा जाता है। सफ़ेद मिर्च मिर्च की जगह काली मिर्च नहीं लेनी है, ये लेनी है 20 ग्राम, कम ज़्यादा मत कीजिएगा, 20 ग्राम ही लेनी है और इसकी जगह काली मिर्च नहीं लेनी है। और ये है मिश्री, मिश्री देखिए धागे वाली है, लिंक दे दूंगी, जो ऑर्गेनिक मिश्री होती है वही लेना। दखनी मिर्च का भी लिंक आपको दे दूंगी, जो जो चीज़ें यूज़ कर रही हूँ डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और मिश्री कितनी लेनी है, मिश्री मीठे के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैं 150 ग्राम ले रही हूँ, आप 100 ग्राम भी डाल सकते हैं। और जिनको शुगर है वो मिश्री को स्किप भी कर सकते हैं। तो मिश्री इसमें ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, बस थोड़ा सा मैंने डाला है, टेस्ट भी अच्छा लगे, पर मिश्री के फ़ायदे भी बहुत हैं, शुगर हो वो ना लें। अब देखिए कढ़ाई को मैंने केवल गरम किया है और फ्लेम को कर दिया है मीडियम। मैं केवल बादाम की नमी निकालूंगी, बादामों को सेक नहीं रही हूँ। तो एक बार कढ़ाई गरम करके मैंने फ्लेम को लो कर दिया है। अगर आप धूप में रख देते हैं इन तीनों चीज़ों को तो आपको सेकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो धूप में भी रख सकते हैं, बस ये ध्यान रखना कि मिट्टी जब धूप में रखें तो मिट्टी विट्टी ना जाए और अच्छी तरह से धूप लग जाए, क्योंकि धूप में रखते हैं तो डर होता है कि मिट्टी विट्टी ना उड़ के चली जाए। तो देखिए बस मैंने गरम किए हैं हल्के से बादाम ताकि इनकी नमी चली जाए।
अब इसको मैंने निकाल लिया। अब इसी कढ़ाई में, गरम कढ़ाई है और गरम कढ़ाई में ही मैं डालूँगी सौंफ। और सौंफ को डालते ही थोड़ी देर बाद मैं गैस को बंद कर दूँगी, क्योंकि हमने सौंफ को चटकाना नहीं है, इसमें से मतलब कि ज़्यादा गर्म नहीं करनी है। तो सौंफ को हल्का सा गर्म हो जाए तो मैं गैस बंद कर दूँगी। उसके बाद मैंने इसी में गरम कढ़ाई में मैंने डाल दी है दखनी मिर्च। मैंने तीनों चीज़ों को इसलिए मैंने थोड़ा सा सेका है ताकि इनकी नमी चली जाए और ये पाउडर ज़्यादा लंबे समय तक हम इसको रख सकें, स्टोर कर सकें। देखिए गैस को मैंने बंद कर दिया था। अब ये इसमें दखनी मिर्च और सौंफ है और एक तरफ है बादाम। तीनों चीज़ों को हमने हल्का सा भून लिया। तो देखिए जिनको आँखों की रोशनी चाहिए और जो चाहते हैं इम्प्रूव हो, तो ये सब टिप्स हैं, उनको ध्यान रखिएगा आप। अब इसको हम पहले हमने बादाम डाले हैं, बादाम को पीस लेंगे और उसके बाद सौंफ और दखनी मिर्च को पीस लेंगे। मिक्सी अगर ये वाली चाहिए हो तो इसका भी मैं लिंक दे दूंगी, सुजाता की मिक्सी है तो वहाँ से ले सकते हैं आप। लोग पूछते हैं इसलिए बता रही हूँ, मेरा कोई मिक्सी बेचने का यहाँ पर इरादा नहीं है कि मैं उसकी ऐड कर रही हूँ। ये देखिए हमने तीनों चीज़ें पीस ली हैं। अब देखिए यहाँ पर विश्वास भी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है कि विश्वास करके आप कोई भी दवाई लेते हैं ना, अगर आपको रहेगा अरे इससे कुछ नहीं होता, इससे क्या होगा, तो देखिए विश्वास बहुत बड़ी चीज़ है। विश्वास जहाँ पर होता है ना वहाँ पे फ़ायदा भी खूब होता है। तो आप विश्वास करके इसको लीजिएगा। ये बहुत पुराना दादी नानी के ज़माने के ये नुस्खे हैं, तो ये आजमाए हुए होते हैं। इनमें कोई ऐसा नहीं है कि बिना आजमाए कोई बता देगा आपको। तो इनमें से जो धागा था मिश्री में से वो निकाल लिया मैंने, मिश्री को छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है ताकि मिक्सी में पीस लूँ, क्योंकि ज़्यादा मोटे टुकड़े पीसोगे मिक्सी में तो मिक्सी ख़राब होने का डर है। अब ये इसको मिश्री को हम पीस लेंगे और इसके बाद एक और उपाय है वो भी बताऊंगी मैं, इसी के साथ करना है वो, तभी आपकी जो आई साइड है वो इम्प्रूव होंगी। खाली इसको जो पाउडर बना है इसको खाने से खाली इम्प्रूव नहीं होगी आपकी, ये मैं पहले ही बता रही हूँ। और धीरे धीरे होगी, एकदम से आप सोचो कि एक हफ्ते में ही दस दिन में फ़र्क पड़ जाए तो ऐसा नहीं होगा। अब इस मिक्सचर को अच्छी तरह से मिला लेंगे, क्योंकि जैसे पहले बताया कि जैसे धीरे धीरे हमारे आंखों पे नंबर आता है उसी तरह धीरे धीरे जाता भी है, तो इसमें टाइम लगता है इस चीज़ में। तो पेशेंस रख के इस उपाय को कीजिएगा, इसका कोई नुकसान नहीं है। और इस पाउडर के तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं, इसको आप कमज़ोरी वीकनेस में भी ले सकते हैं जिनको वीकनेस रहती है। तो ऐसा नहीं है आंखों के लिए ही लेना है, वीकनेस के लिए भी ले सकते हो आप। तो जिनको कमज़ोरी रहती है, थकावट रहती है, पिंडलियों में दर्द रहता है, तो वो भी इस पाउडर को ले सकते हैं। तो आँखों की रोशनी के साथ साथ उनको ये भी फ़ायदा होगा, तो काफ़ी फ़ायदेमंद है ये पाउडर। तो ये पाउडर हमने बना के रख लिया।
एयर टाइट कंटेनर में रूम टेम्परेचर पर आप इसको रख सकते हैं। अब देखिए इसको लेना कैसे है ये मैं बता रही हूँ। तो उसके दो बड़े चम्मच यानी टू टेबल स्पून, ये मेजरिंग स्पून है, तो टू टेबल स्पून आपने इसको रात को लेना है दूध के साथ। ये देखिए दो चम्मच भर के लेवल कर लेना चम्मच का। तो ये मेजरिंग स्पून है, दो चम्मच रात को लेना है। तो देखिए गले से ऊपर के जितने भी रोग होते हैं ना, उनमें अगर आप रात को दवाई लेते हैं तो वो ज़्यादा उसका असर होता है। तो ये रात को लेना है आपने गरम गुनगुने दूध के साथ, गरम नहीं गुनगुने दूध के साथ। अब इस पाउडर के साथ साथ दूसरा एक उपाय और करना है आपने, एक गिलास लेना है कांच का। कांच के गिलास में आपने आधे गिलास पानी भर लेना, आधा गिलास पानी लेना और उसमें डालना आधा छोटा चम्मच त्रिफला पाउडर। त्रिफला का जो चूर्ण होता है वो मार्केट से आपको मिल जाएगा। तो त्रिफला का चूर्ण डालना है और चूर्ण डालने के बाद आपने इसको ढक करके रख देना है पूरी रात भर के लिए। रात को ये करना और रात भर ढक के रख देना। तो देखिए रात भर ढक के रखोगे तो नीचे जो पाउडर पाउडर है वो नीचे रह जाएगा और पानी पानी ऊपर आ जाएगा। फिर आपने क्या करना है कि इसको आप एक बार चम्मच से हिला लेना पानी को। ये उपाय बहुत ही कारगर है, इसको ज़रूर करना आप इसके साथ, तो जल्दी आपकी जो आई साइड है वो इम्प्रूव हो जाएंगी। अब लेना है एक मोटा कपड़ा, देखिए बारीक कपड़ा मत लेना, थोड़ा मोटा कपड़ा लेना है, सूती कपड़ा। अब इसमें हमने जो ये पानी है ये छान लेना है, पाउडर बिल्कुल भी पानी में नहीं जाना चाहिए। तो मोटा कपड़ा आपने लेना है, इसको आप छान लेंगे और पूरा जो पाउडर है वो कपड़े में आ जाए, नीचे बस खाली पानी बचना चाहिए, पाउडर का एक कण भी ना जाए पानी के अंदर, ये आप ध्यान रखिएगा। इसका उपयोग कैसे करना है वो बता रही हूँ। ये देखिए ये जो पाउडर पाउडर है वो कपड़े में आ गया। अब ये जो पानी जो है इसको हमने आई वॉश के लिए, आँखों को धोने के लिए यूज़ करना है। तो आई वॉश जो एक कप आता है वो भी आप ले सकते हैं। अगर कप ना हो तो सबसे छोटी कटोरी हो, वैसे कप ले लेना मार्केट से ज़्यादा महंगा नहीं आता, क्योंकि कटोरी में फिर ये पानी बहुत ज़्यादा लगेगा और वेस्ट होगा। इस पानी को आप बना कर भी रख सकते हैं और बना के रखें। जब भी आपकी आंखें थकें तो आपने देखिए मेरे पास ये छोटी कटोरी थी घर में सबसे छोटी, तो ये मैंने ली है। तो इस पानी में आपने आंखें बंद करनी है, खोलनी है, आंखों के पास इसको ले जाना, जैसे आई वॉश कप होता है उसमें आई वॉश करते हैं डाल के। तो इसमें इस त्रिफला के पानी में आपने आंखों को बंद करना है, खोलना है, बंद करना है, खोलना है, बंद करना है, खोलना है। तो शुरू शुरू में तो आपको हल्की सी थोड़ी जलन सी महसूस होगी, पर होने देना वो अच्छी बात है अगर जलन होगी तो। और जलन हल्की सी आंखें भी लाल हो सकती हैं, पर आप देखोगे कि धीरे धीरे इससे आपकी eyesight बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगी।
अब ऐसा नहीं है कि जब आपकी आंखें थके तभी आपने ये करना है, ये डेली आपने करना है। आपने तब ज़रूर करना है, जैसे बहुत देर हो गई आपको कंप्यूटर पर काम करते हुए या लैपटॉप पर आप काम कर रहे हैं, या पढ़ने वाले बच्चे हैं तो आजकल देखिए अब बोर्ड एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो पढ़ने वाले बच्चों की भी आंखें दुख जाती हैं, थक जाती हैं, तो इसको आप पानी को रख कर भी यूज़ कर सकते हैं। इसको पानी को आप बनाकर रख लेना, अभी थोड़ा गर्मी ही है, गर्मी सी है तो फ्रिज में आप रख सकते हैं। तो ठंडे ठंडे इस पानी से आप अपनी आंखें, जैसे मैंने बताया है उस तरह से आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो देखना आपको आंखों में कितना रिलीफ होगा और सारी आंखों की गंदगी निकल जाएगी और बहुत ही जल्दी आपकी जो आई साइड है वो आपकी इम्प्रूव होगी। तो जो भी अपनी आंखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं वो ये पाउडर भी लें और त्रिफला का जो मैंने उपयोग बताया है वो भी करें। दोनों ही बहुत ही कारगर हैं, पर दोनों एक साथ करने हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।